So hello guys, welcome back to our channel तो आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ सेर करने वाला हूँ Instagram एकाउंट का पासवार्ड कैसे चेंज करें आप भी अपने Instagram का पासवार्ड चेंज करना चाहते हैं तो इस वीडियो में बने रहे हैं आपको बड़े ही आजसान मैथड से बता दूँगा की पासवार्ड कैसे चेंज होता है उससे पहले दोस्तों अगर आप वीडियो पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना क्योंकि इस चैनल पर इसी तरह helpful content मिलती रहती है अगर वीडियो पसंद आये तो वीडियो को लाइक कर देना अब हम बढ़ते हैं आगे और आपको बताते हैं कि कैसे आपको इस्टाग्राम का पासवार्ड चेंज करना है तो इसके लिए सबसे पहले आपको अपने इस्टाग्राम को ओपन कर लेना होगा लोगों पर क्लिक करते ही आपके इस्टाग्राम का लूप कुछ इस प्रकार दिखेगा तो उपर आपको right-side, up-corner पर त्री Lines देखने को मिल जाएंगे देन इसपे क्लिक करना है इसपे क्लिक करते ही आपको डेर सारे options so हो जाएंगे तो आपको यहां settings पर click करना है जैसे इस settings पर click करेंगे तो फिर आपके सामने इस type का page आएगा तो आपको यहां security देखने को मिल जाएगा then security पर click करना है जिसे आप security पर click करेंगे तो आपको यहां देखने को मिल जाएगा password तो आपको password पर click करना है तो यहाँ पर password change करने के लिए एक बात का ध्यान देना है कि आपको अपने Instagram अकाउंट का पुराना वाला password याद रहना चाहिए तभी आप यहाँ पर password change कर सकते हैं अगर आपको पुराना वाला password याद नहीं है तो टेंसल लेने की कोई बात नहीं सिधे आप comment box में comment करिए मैं आपको वीडियो बनाके डाल दूँगा आप वहाँ से देख के समझ सकते हैं कि Instagram का password कैसे निकाल जाता है अब बात आती है password change करने को तो simply आपको यहाँ अपना वाला password टाइप कर देना है जो password आप इस Instagram account को बनाते समय आले थे या इस Instagram पर अभी फिलहाल में जो password है उस बाट को यहाँ पर टाइप कर देना है password टाइप करने के बाद अब आपको यहाँ पर ध्यान देना है आप यहाँ पर नीचे लिखा है new password तो यहाँ पर new password कोई ऐसा password strong password आपको चुनना है जो कि कोई और बंदा उसका अंदाजा ना लगा सके और वो password आप भूल भी ना सके तो चलिए हम यहाँ कोई strong सा password बना लेते हैं अब एक बात का ध्यान दे जो password आप new password टाइप किये हैं आपको इस नीचे वाले box में टाइप करना है new password अगेन में यहाँ पर क्लिक करना है तो चलिए हम यहाँ पर भी अपना strong password टाइप कर देते हैं दोनों box में same password टाइप करने के बाद आपको अपना keyword कट करना है keyword कट करने के बाद यहाँ right side आप corner पर देखेंगे तो एक correct का symbol आपको देखने को मिलेगा दैन इस पर क्लिक कर देना है जैसी आप इस पर क्लिक करेंगे तो यह कुछ processing लेगा और आपका password यहाँ change हो जाएगा दोस्तों I hope कि आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा इसी तरह के और भी helpful वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को अभी subscribe कर लें तो मिलते हैं आप किसी और वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई